Purushottam Gupta Indore में रहता हूँ और सेंट्रल वेयरहाउसिंग कॉरपोरेशन में मैं सरकारी विभाग में पदस्थ था आ, और मैं दो हज़ार बाईस में सेवानिवृत्त हुआ और संघ की कार्य पद्धति, इसके सेवा प्रकल्प, देश में विपत्ति के समय कार्य आ, जो करते थे बाढ़, भूकंप, तूफान में, और शिक्षा के क्षेत्र में सेवा भारती और अन्य अनुषंगिक संगठनों के माध्यम से, तो काफ़ी मन में पीड़ा रहती थी कि उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ अस्सी में बिगर कोई कारण के आ, कोई आ, इस पे कोई वो नहीं लगा हुआ है। फिर भी सरकारों ने, पिछली सरकारों ने संविधान में भी ऐसा कहीं नहीं है कि कोई सेवाएं देना चाहता है तो वो सेवाएं नहीं दे सकता।
कहाँ पर, पूरी बात बताइए, कहाँ पर सेवाएं देना चाहता है तो पूरी बात।
जो शिक्षा के क्षेत्र में देना चाहता है या बाढ़ तूफान आता है, भूकंप आता है, आ, तो या संघ की गतिविधियों में भाग नहीं ले सकता है जो सेवा प्रकल्प चलाते हैं। तो इस सभी प्रकार के संघ के जो कार्यक्रम हैं या संघ की गतिविधियां चलती है सेवा भारती की, संघ की, उसमें भाग नहीं ले सकता। ऐसा सरकार ने प्रतिबंध लगाया और तीन बार लगाया बिगर उचित कोई ठोस कारण के।
कौन सी सरकारें थी?
ये सरकारें तो उन्नीस सौ छियासठ सत्तर में जो भी कांग्रेस की सरकार रिहा होती थी उस समय उन्होंने द्वेषपूर्ण भाव से जो प्रतिबंध लगाया, तो सभी कर्मचारी सात साल की सजा के डर से या सेवा बर्खास्त होने के डर से कार्य नहीं कर पाते थे राष्ट्र निर्माण में। तो चूंकि मैं सेवानिवृत्त हुआ और मैंने फिर दो हज़ार तेईस सितंबर में माननीय न्यायालय में एक याचिका दायर करी कि मुझे ये जानकारी मालूम होना चाहिए कि सभी कर्मचारी क्यों नहीं सेवा दे पाते या उसको सात साल की सज़ा क्यों है। आ, इसका मेरे को जानने का मौलिक अधिकार था, क्योंकि संविधान में ऐसा कहीं नहीं है और आ, किसी व्यक्ति को सेवाएं करने के लिए मौलिक अधिकार देश देता है, संविधान देता है। और एक सरकार प्रतिबंध लगाती है, एक हटा देती है। madhya pradesh सरकार ने इसको दो हज़ार छह में ही ये प्रतिबंध हटा दिया था। सभी कर्मचारी भाग ले सकते हैं और केंद्र के कर्मचारी भाग नहीं ले सकते हैं, तो ऐसा क्या कारण है? तो मैंने,
केंद्र ने प्रतिबंध अब तक नहीं हटाया था आपकी याचिका के पहले तक।
हाँ, मेरी याचिका के पहले नहीं हटाया था। पांच बार सरकार से जवाब भी मांगा तो सरकार ने कोई स्पष्ट जवाब नहीं दिया। और फिर ग्यारह तारीख तय हुई थी कि ग्यारह तारीख को वीडियो कॉन्फ्रेंस के समय सरकार को कोर्ट में प्रस्तुत होना था
कौन सी ग्यारह, कब की ग्यारह है?
ग्यारह जुलाई को, तो सरकार ने नौ जुलाई को ये वापस ले लिया और फिर पच्चीस जुलाई को कोर्ट, माननीय कोर्ट का, न्यायालय का फैसला आया और बहुत सम्मानजनक और बहुत उचित और अहम फैसला आया। इसमें वास्तव में पचास साल लग गए, सरकार ये नहीं बता पाई कि हमने क्यों प्रतिबंध लगाया था और आखिर में भी सरकार ने प्रतिबंध हटाया पर ये नहीं बता पाई कि हमने क्यों प्रतिबंध लगाया।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।